नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम हरी मिर्ची का पकौड़ा बनाएँगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है और ठंड के सीज़न में बहुत ही आसानी से ये मिर्ची मिलने लगती है। तो चलिए बनाते हैं और देख लेते हैं इसमें सामग्री कौन कौन सी लगेगी और कैसे बनेगा। मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं कि हमने इसको किस तरह से बनाया है, आइए दिखाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम मसाला बना लेते हैं। तो हमने कढ़ाई रख दिया, उसमें हमने दो चम्मच तेल डाल दिया है और उसमें आधा चम्मच हमने जीरा डाल दिया है। जीरा हमारा थोड़ा सा चटक जाएगा, तब हम इसमें प्याज डालेंगे और मसाले तैयार करेंगे। तो ये प्याज हमने एक प्याज बारीक काट के रखा था, जिसको हमने डाल दिया है। और थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा भूनेंगे और उसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के भूनेंगे। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा ट्रांसपेरेंस होने लगा है और हल्का सा इसको हम और भूनेंगे और उसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन डाल देंगे। तो अब ये हो चुका है और चलिए अब हम इसमें अदरक और लहसुन ऐड कर देते हैं और उसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे, क्योंकि अगर इसमें कच्चापन रहा तो हमारे पकौड़े का स्वाद बिल्कुल बिगड़ जाएगा। तो अब हम इसको भून लेंगे जब अदरक और लहसुन को, फिर हम इसमें बाकी सारे मसाले ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे। अदरक और लहसुन भी भून चुका है। तो चलिए पहले हम इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं, क्योंकि मसाले जब हम इसमें तेल में डालेंगे तो वो थोड़ा सा भुन जाएगा और उसका स्वाद बहुत अच्छा आने लगेगा। तो ये देखिए लहसुन अदरक भून चुका है और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा हमने इसमें लाल मिर्च ऐड किया है, क्योंकि ये हरी वाली मिर्ची तीखी नहीं होती। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि मिर्ची तीखी भी आ जाती हैं, तो पहले आप मिर्चों को चेक कर लें, अगर आपकी मिर्ची तीखी हो तो आप मिर्चा ना डालें। मिर्ची और नमक की मात्रा आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब हमने आलू इसमें डाल दिया, आलू को हमने कद्दूकस कर लिया था बॉयल करके और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम डालेंगे इसमें नमक। तो नमक भी अपने स्वाद के अनुसार ही आप यूज करें और इसको हम अच्छे से मल चला के और इसको हम सारे मसाले और आलू एक साथ मिक्स कर देंगे।
तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया और उसके बाद हम इसको गैस से उतार लेंगे। तो ये देखिए हमने ये हरी धनिया ले ली है, इसको हमने डाल दिया और थोड़ा सा इसको भी हम मिक्स कर देंगे और फिर हम इसको उतार लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसको मिर्ची में भरेंगे। इसको हमने निकाल के रख दिया है, अब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है, अब हम इसको मिर्ची में भर देंगे और अच्छे से हम इसको भरेंगे ताकि इसका स्वाद अच्छे से आए, आलू के का स्वाद जो है मिर्ची के अंदर। तो इसी तरह से हम अच्छे से भरते हुए, और ये देखिए अंदर से हमने मिर्ची का बीज निकाल दिया है, क्योंकि बीज अगर इसमें बन जाता है तो बड़ा ख़राब लगता है, तो इसलिए आप उसको निकाल दें। तो अब हम सारे मिर्चें इसी तरह से भर के रख लेंगे और उसके बाद हम आपको बताएँगे कि आगे क्या करना है। तो देखिए मिर्चें हमारी सारी तैयार हो गई हैं और अब हम एक बेसन का घोल बनाएँगे। तो हमने ये बेसन ले लिया है एक कप के करीब और इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें हमने डाल दिया धनिया पाउडर और उसके बाद हम आधा चम्मच इसमें डालेंगे गरम मसाला और हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे, क्योंकि मैंने पहले भी बताया है कि हमारी मिर्ची कड़वी नहीं है, तो हम इसमें थोड़ी सी मिर्ची ऐड किए हैं। और इसमें हम डाल देंगे नमक और उसके बाद हम पानी डाल के एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। घोल बहुत पतला नहीं होना चाहिए और बहुत मोटा भी नहीं होना चाहिए, बस इस कंसिस्टेंसी में चाहिए कि ये अच्छे से उस पर मिर्ची के ऊपर लिपट जाए। तो इसको हम अच्छे से देखिए इसको फेंट लिए हैं और अब हमने इधर कढ़ाई रख दिया है, जो तेल हमारा गर्म हो रहा है। तो जब हम घोल तैयार कर लेंगे तब हम मिर्ची को फ्राई करेंगे। तो अब घोल देखिए हमारा न तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत पतला है। तो अब हम चलिए फ्राई करके दिखाते हैं आपको। तेल हमने पहले से रख दिया है गर्म होने को। तो अब तेल हमारा लगभग गर्म हो चुका है। तो अब हम एक एक मिर्ची लेंगे और अच्छे से इसको कोट करके बेसन को और तेल में डालते जाएँगे और इसको हम गोल्डन फ्राई करके निकालेंगे। और यकीन मानिए बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनेगा ये पकौड़ा और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप इसको खाना के साथ भी खा सकते हैं, आप इसको सिंपल इस तरह से भी खा सकते हैं, जिस तरह से आपकी मर्जी हो आप इसको उस तरह से चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो अब हम इसको एक साइड से जब हो जाएगा तो हम इसको पलट के दूसरे साइड से भी पका लेंगे। और ये देखिए मिर्ची हमारी तैयार हो गई है, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और बाकी बची मिर्ची जो है उसको अब हम तेल में डाल देंगे और अच्छे से बना के निकाल लेंगे। तो मेरे घर में ये बहुत अच्छा लगता है, सबको पसंद आता है और मुझे भी बहुत ही पसंद है ये। तो मैं सीज़न में दो चार चक्कर तो ज़रूर ही बना लेती हूँ। और इसी तरह से हम देखिए सारे मिर्ची को हम फ्राई करके निकाल लेंगे।
और उसके बाद हम इसको सर्व करके आपको दिखाएँगे। तो अब हमारा ये लगभग तैयार हो चुका है, हमने उसको निकाल लिया और ये हमने प्लेट ले लिया है और उसमें हम अपने पकौड़े को सर्व कर रहे हैं। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा और अगर अच्छा लगे तो बनाइएगा ज़रूर और बनाकर हमको ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।